आज हम शुरू करेंगे worksheet नंबर फाइव। ये आपकी एसएसटी की worksheet है, एट्थ क्लास की, हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में है ये, तो मैं दोनों में बनाऊंगी, आप लोग ले लेंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो पहले आप लोग इसे अच्छे से लेबल कर लेंगे, सब्जेक्ट डाल देंगे सोशल साइंस, ठीक है। चैप्टर क्या है आपका रिसोर्सेज, क्लास डाल देंगे अपना नाम, अपने क्लास टीचर का नाम और डेट आप लोग लिख लेंगे। पढ़ेंगे worksheet number five, conservation of the renewable natural resources, यानी कि वो नेचुरल रिसोर्सेज जो रिन्यूएबल है, यानी कि जो दोबारा से हो जाते हैं, उनको हम कैसे बचा सकते हैं, इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। We have previously understood as to why the conservation of resources is necessary. हमने पिछली worksheet में ये पढ़ा कि किस तरह से संरक्षण जो है वो ज़रूरी है। There are many resources which are abundant in the nature and also there are some which can be used only one place. कुछ ऐसे हैं जो दोबारा से रिन्यू हो जाते हैं और कुछ ऐसे रिसोर्सेज हैं जो सिर्फ एक बार यूज़ करते हैं और उसके बाद ख़त्म हो जाते हैं। We knew it is renewable sources and non renewable resources. आपने इसको, हम इस बारे में जानते हैं कि इसको हम क्या कहते हैं, रिन्यूएबल रिसोर्सेज, और जो नहीं रिन्यूएबल होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज हम लोग बोलते हैं। Now let discuss on the conservation of these resources. आज हम लोग इस बारे में पढ़ेंगे कि किस तरह से हम लोग, अ, ये जो रिसोर्सेज है उसको हम संरक्षित कर सकते हैं या उसको हम बचा सकते हैं। रिन्यूएबल रिसोर्सेज, पहले हम ये जानेंगे कि रिन्यूएबल रिसोर्सेज किसे कहते हैं। तो लिखा है those resources which can be replenished very quickly are renewable resources, यानी वो रिसोर्सेज जो दोबारा से बहुत जल्दी बन जाते हैं उसको हम लोग क्या कहते हैं, रिन्यूएबल रिसोर्सेज कहते हैं। However if we use some of these renewable resources like water, soil, air and forest carelessly, it will be have sorry it will have an adverse effect on their deposits. यानी ये बोलते हैं कि अगर हम ये हवा, पानी, मिट्टी, जंगल इनको केयरलेस तरीके से इस्तेमाल करना शुरू कर देंगे, यानी बिना सोचे समझे इस्तेमाल करना शुरू कर देंगे, तो ये हमारे लिए क्या हो जाएगा, हानिकारक हो जाएगा और इनके ऊपर बहुत ज़्यादा असर पड़ेगा, ठीक है। Insufficient water and drying of the nature sources of water are the major issue in most part of the world. यानी कि पानी की कमी होना और पानी का सूखना ये बहुत बड़ा इशू है पूरी दुनिया का, बहुत बड़ी गड़बड़ है ये, ठीक है। पूरी दुनिया इस मुद्दे पे विचार कर रही है। Similarly digging of top soil and continuously deforestation lead to the reoccurrence of the nature disaster which pose a great challenge to mankind.
अब क्या बोलते हैं ये कि हम लोग ऊपरी लेयर मिट्टी की खोद रहे हैं, है ना, डिफॉरेस्टेशन करे जा रहे हैं, यानी लगातार पेड़ों को काटे जा रहे हैं, जंगलों को साफ़ करे जा रहे हैं, और इसके चलते क्या हो रहा है, हमें नेचुरल डिज़ास्टर्स का सामना भी करना पड़ रहा है, जो कि एक बहुत ज़्यादा ख़तरनाक चैलेंज है इंसानों के लिए। ठीक है, तो हम यहाँ पढ़ते हैं let's find out and list. अब हमें फाइंड आउट करना है और लिस्ट बनानी है क्या, if potable water on earth get reduce how would it affect और your life, यानी अगर पीने योग्य पानी, जो भी हमारा उसका पानी है, अगर वो ख़त्म हो जाता है पृथ्वी पर से या वो कम होने लगता है जैसे कि आजकल हो रहा है, तो इससे हमारी ज़िंदगी पे क्या असर पड़ने वाला है। चलिए इसका आंसर हम लोग देख लेते हैं। इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे, if the drinking water on the earth will decrease, यानी कि अगर वो ऐसा कम हो रहा है, then life will be very difficult for us, यानी हमारी ज़िंदगी जो है वो बहुत ज़्यादा मुश्किल में पड़ने वाली है। Life is not possible without water, यानी पानी के बिना ज़िंदगी पॉसिबल नहीं है। अगर इसी तरह से पानी कम होता रहेगा तो क्या होगा, धीरे धीरे वो एकदम बिल्कुल सूख जाएगा, और जब वो सूख जाएगा तो हमारे लिए पीने के बराबर पानी कुछ भी नहीं बचेगा। तो हम पियेंगे क्या, और जब हम पानी नहीं पियेंगे तो हम ज़िंदा नहीं बचेंगे, it's mean हम मर जाएंगे। तो कहने का मतलब ये है कि पानी जो सूख रहा है ये हमारी ज़िंदगी में प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष यानी डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दोनों रूप से असर कर रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ दे रखा है इन्होंने, what would happen, क्या होगा if forest on earth get extinct, यानी अगर सारी जो पेड़ हैं, सारे जो जंगल हैं वो ख़त्म हो जाए पृथ्वी पर से तो क्या होगा। चलिए इसका आंसर हम लोग देख लेते हैं। अब यहाँ लिख लेंगे jungle play a very important role in our life. अब यहाँ जंगल या फॉरेस्ट आप कुछ भी लिख सकते हैं, डज not matter. तो ये कहते हैं कि ये हमारी ज़िंदगी में बहुत अहम रोल अदा करते हैं। Many disasters prevent us from coming, ये बहुत सारे डिज़ास्टर्स से हमें प्रिवेंट करते हैं यानी बचा लेते हैं। गिविंग अस क्लीन एयर, साफ हवा, फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, मेडिसिन एक्सेट्रा, ये सब चीज़ें भी हमें ये देते हैं। तो अगर ये ख़त्म हो जाएंगे तो हमारी ज़िंदगी एक तरह से रुक जाएगी, बल्कि ख़त्म हो जाएगी। क्यों? क्योंकि ये हमें ऑक्सीजन देते हैं, जिसके बाद अगर पेड़ नहीं होंगे तो ऑक्सीजन नहीं मिलेगी, और ऑक्सीजन नहीं मिलेगी तो हम जी ही नहीं पाएंगे। ठीक है, तो आप इस तरह से ये आंसर लिख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। अब देखिए यहाँ लिखा है every person can contribute in the conservation of resources, यानी हम कन्वर्सेशन जो रिसोर्सेज है, रिसोर्सेज की जो बचाना है, यानी जो हम संसाधन संरक्षण कर रहे हैं, उसमें हर इंसान अपना कंट्रीब्यूट कर सकता है। Some of them are listed below, कुछ चीज़ें आपको दी गई हैं जिसे आपको करके बचाना है। Apart from this how write how you can contribute. अब आपको इसके अलावा कुछ पार्ट्स अपने आप से लिखने हैं, आपको ये बताना है कि आप किस तरह से अपना योगदान दे सकते हैं इसको बचाने के लिए। चलिए तो पहला पार्ट देखते हैं। पहला पार्ट है आपका कंजर्वेशन ऑफ वाटर, पानी का बचाना। Number one, but not use by not using potable water for cleaning road and washing vehicles, यानी हमें पीने का पानी नहाने के लिए, कपड़े धोने के लिए या क्लीनिंग रोड या गाड़ी धोने के लिए नहीं यूज़ करना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट उन्होंने बोला conservation water will doing daily chores, यानी बाथिंग, वॉशिंग क्लोथ्स, इन सब चीज़ों में भी हमें डेली ये पानी बचाना चाहिए, इसमें भी हमें पानी को वेस्ट नहीं करना चाहिए। अब आगे के आपके तीन पार्ट्स जो हैं वो मैं आपको लिखा देती हूँ, चलिए उसको देख लेते हैं। क्या क्या लिखा है, use water sparingly well wash the face, यानी कि पानी को बचा के यूज़ करें। जब आप मुंह धो रहे हो तो नल बंद कर दें, है ना। और उसके बाद क्या लिखा है, turn off the tap while cleaning teeth, जब आप अपने ब्रश कर रहे हैं दांतों को तो आप नल को बंद कर दें, ताकि जब आप कुल्ला करें तो आप नल खोल लें आराम से। जितनी देर आप दांतों की सफाई कर रहे हैं उतनी देर आप नल बंद करें ताकि आपका पानी बच सके। तो लिखा है when washing on steel, यानी अगर आप बर्तन धो रहे हैं take water in the vessel, यानी बड़े बर्तन में पानी लें आप, so that we can that it can clean the utensil properly and with less water, यानी हम अच्छे से बर्तनों को भी धो सकते हैं और पानी का भी कम इस्तेमाल होगा इससे। अगर हम नल से करते हैं तो हम नल खुला छोड़ देते हैं, बर्तन मांज रहे हैं, धो रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं और पानी वेस्ट हो रहा है। अगर हम उसको बाल्टी में लेके यूज़ करेंगे या किसी बड़े भगोने में या बड़े बर्तन में लेके यूज़ करेंगे तो हम पानी को भी बचा सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। यहाँ नेक्स्ट लिखा है कंजर्वेशन ऑफ लैंड या सॉइल, यानी कैसे हम लैंड को या सॉइल को बचा सकते हैं, किस तरह से उनको संरक्षित कर सकते हैं। तो लिखा है by using fertile land for agriculture, यानी कि जो उपजाऊ ज़मीन है उसको हम एग्रीकल्चर के लिए यूज़ करें। और building homes and factory only a barren land, यानी वो लैंड जो उपजाऊ नहीं है, जो बंजर है, उसके ऊपर ही हम लोग बिल्डिंग, फैक्ट्रीज वगैरह डालें। बाय नॉट यूजिंग प्लास्टिक, और हम लोग प्लास्टिक का इस्तेमाल ना करें। अब बाकी के दो हम लोग और देख लेते हैं। इसके अलावा देखिए जो मैं लिखा रही हूँ, जो यहाँ लिखे, इसके अलावा भी अगर आपके कोई जहन में आते हैं, आपके दिमाग में कोई और अच्छे से आते हैं तो आप उसको भी लिख सकते हैं। चलिए हम लोग देख लेते हैं इसका आंसर भी। अब आप इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे। पहला पॉइंट के reducing pesticide use pollution of the soil increase, यानी कि अब क्या है, पेस्टिसाइड का जो इस्तेमाल है उसे कम करें। क्यों? क्योंकि वो भी हमारी ज़मीन को पॉल्यूटेड करता है। Planting trees on the vacant land, यानी कि वो जगह जो खाली पड़ी हमारे लिए उसमें हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाने की कोशिश करें, जो वो उपजाऊ बन जाएगी, है ना। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट कि आपका अगला क्या लिखा है, कंजर्वेशन ऑफ एयर, यानी कि हम हवा को कैसे बचा सकते हैं, हवा को कैसे संरक्षित कर सकते हैं। बाय नॉट बर्निंग प्लास्टिक और वेस्ट प्रोडक्ट, यानी कि प्लास्टिक का या वेस्ट प्रोडक्ट जो है उसे ना जलाएं। अगर हम उसे जलाते हैं तो धुआं निकलेगा जिससे हवा गंदी हो जाएगी। नेक्स्ट क्या है, planting sapling and by not plucking leaf, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ों को लगाएं और जो पत्तियां होती हैं ना पेड़ों की उसको ना तोड़ें। ठीक, अब आगे आपको तीन पॉइंट और बताने हैं, चलिए ये आपको मैं बता देती हूँ।
अब देखिए आप यहाँ से लिखेंगे to ban gases from inside the factories, यानी कि वो गैसेस जो फैक्ट्री से निकलती है उनको, उन पे रोक लगानी चाहिए, ठीक है। एसी और जो आपके फ्रिज वगैरह है उससे जो गैसेस निकलती है उसको भी रोकना चाहिए, ठीक है। पॉल्यूशन ऑफ पेट्रोल, यानी कि जो पेट्रोल या डीजल की गाड़ियां हैं उनका pollution time to time check कराना चाहिए, ठीक है। उससे क्या रहेगा, पॉल्यूशन नहीं होगा, ठीक। तो आप इस तरह से लिख लेंगे, ये सब चीज़ें हमारी हवा को साफ़ करने में हमारी मदद करेंगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्या लिखा है, कंजर्वेशन ऑफ फॉरेस्ट, यानी कि हम फॉरेस्ट यानी जंगलों को कैसे बचा सकते हैं। तो पहला लिखा है बाय not tearing और wasting the papers will conserve forest as it made by tree only. अब ये कहते हैं कि पेड़ों को ना, ओ सॉरी, पेजेस जो हैं उनको ना फाड़ें, ना नोचें, ना वेस्ट करें। क्यों? क्योंकि अगर हम उसे बचाएंगे तो पेड़ अपने आप बचेगा। क्यों? क्योंकि ये पेड़ों के द्वारा बनाए जाते हैं। दूसरा, gifting sapling on any birthday और स्पेशल ऑस्कर, यानी कि कोई भी स्पेशल मोमेंट हो या किसी का बर्थडे हो तो हम किसी को पेड़ या छोटे-छोटे पौधे वगैरह ही गिफ्ट करें। अब आगे के तीन और हैं, उनको हम लोग देख लेते हैं। इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे, if you need to cut a tree, यानी अगर आपको बहुत ज़रूरत है किसी पेड़ के काटने की, then, then plant at least four tree in return, यानी फिर आप प्लांट कीजिए, लगाइए कम से कम चार पेड़ उसके बदले में। अगर आपने एक पेड़ काटा है तो उसके बदले में आप चार पेड़ों को लगाइए। Children get maximum importance of tree, tell them and ask them to plant tree too. ठीक है, यानी आप बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट के बारे में बताइए कि उनकी क्या ज़रूरत है, किस तरह से वो हमारे जीवन में आवश्यक है, और उनसे कहिए कि वो भी पेड़ों को लगाएं। फिर लिखिए of things made by tree use at least, यानी जो चीज़ें, जो भी वस्तुएं पेड़ों के द्वारा बनाई जाती है उनका कम से कम प्रयोग करें, और जो उनके ऑप्शनल में चीज़ें होती है कि अगर हम ये यूज़ नहीं करके ये कर सकते हैं तो उसको ही ज़्यादा यूज़ करें। ठीक है, तो इस तरह से हम लोग ये सारा काम कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। अब आपके क्वेश्चन आंसर स्टार्ट होते हैं। तो पहला आपका क्वेश्चन है what are renewable resources. Renewable resources क्या है इसको आपको बताना है। चलिए इसका आंसर हम लोग देख लेते हैं। से लिखेंगे resources that are quickly renewed और restored to earlier stage, they are called renewable resources such as water, soil, air and forest. यानी कहते हैं कि वो रिसोर्सेज, वो संसाधन जो जल्द से जल्द अपने आप को रिन्यू कर लेती हैं, यानी दोबारा से बन जाते हैं हमारे इस्तेमाल करने के बाद, उनको हम लोग रिन्यूएबल रिसोर्सेज कहते हैं, जैसे कि पानी, मिट्टी, हवा और जंगल। तो इस तरह से आप इसका आंसर लिख लेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
अब आपका क्वेश्चन नंबर टू है यहाँ पे how can we reduce the wastage of water हम पानी की वेस्टेज को किस तरह से रोक सकते हैं? चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। इसके यहाँ से दो पॉइंट लिख देंगे, पहले लिख देंगे by not using potable water for cleaning roads and water washing vehicle यानी कि जो पीने का पानी है उसको हमें रोड साफ़ करने में या गाड़ियाँ धोने में नहीं इस्तेमाल करना चाहिए, ठीक है? सेकंड पॉइंट हम लोग ने क्या लिखा है? Conserving water while doing daily chores यानी कि रोज़ के जो हम काम है, रोज़मर्रा की जो ज़िंदगी के काम है, उसमें भी हम पानियों को, पानी को बचा सकते हैं, जैसे नहाना, कपड़े धोना, इसमें भी हम कम पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है suggest the way of the conservation of forest यानी कि फॉरेस्ट को बचाने के लिए, उनका संरक्षण करने के लिए कुछ उपाय बताएँ। चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। इसका आंसर यहाँ से लिखेंगी if you need to cut a tree यानी अगर आपको बहुत ज़रूरत है किसी पेड़ के काटने की then then plant at least four tree in return यानी फिर आप प्लांट कीजिए, लगाइए कम से कम चार पेड़ उसके बदले में। अगर आपने एक पेड़ काटा है तो उसके बदले में आप चार पेड़ों को लगाइए। Children get maximum importance of tree tell them and ask them to plant tree too ठीक है, यानी आप बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट के बारे में बताइए कि उनकी क्या ज़रूरत है, किस तरह से वो हमारे जीवन में आवश्यक है और उनसे कहिए कि वो भी पेड़ों को लगाएँ। फिर लिखिए of things made by tree use at least यानी जो चीज़ें, जो भी वस्तुएँ पेड़ों के द्वारा बनाई जाती है, उनका कम से कम प्रयोग करें और जो उनकी ऑप्शनल में चीज़ें होती है कि अगर हम ये यूज़ नहीं करके ये कर सकते हैं तो उसको ही ज़्यादा यूज़ करें। ठीक है? तो इस तरह से हम लोग ये सारा काम कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। आपका लास्ट क्वेश्चन है question number four why it is necessary to conserve resources for the future यानी जो भी संसाधन है उनको फ्यूचर के लिए बचा के रखना क्यों ज़रूरी है? चलिए इसका आंसर देख के वीडियो को फिनिश करते हैं। इसका आंसर यहाँ से लिख लेंगे resources conservation is necessary for the future because life will be impossible if resources are scarce यानी कि अगर रिसोर्सेज ख़त्म हो जाते हैं तो उसके बिना ज़िंदगी की कोई वैल्यू नहीं है, ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी। The generation to come will face many problems और जो आने वाली जनरेशन है उसको भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स फेस करना पड़ेंगी। चलिए तो आप इस तरह से ये आंसर्स लिख सकते हैं। तो आज की worksheet में बस इतना ही। अगर आपको हमारी worksheet पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे Channel को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ हमारे Channel को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.